नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे Jsw share के बारे में, Jsw Infra share के बारे में। अगले ट्रेडिंग सेशन जो 11 November को है उसमें Jsw Infra share में क्या-क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स टारगेट हो सकता है आज इस वीडियो में हम समझेंगे, और कौन सी कौन सी सपोर्ट लेवल हमें देखने को मिल सकता है और कौन सी कौन सी सपोर्ट रेजिस्टेंस पर ध्यान देने की ज़रूरत है अच्छे से समझेंगे। तो अगर वीडियो देखने के बाद आपके मन में कोई भी डाउट रह जाता है तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। तो सबसे पहले अगर आज के ट्रेडिंग सेशन पर अगर नज़र डालेंगे तो आप देखेंगे 3.3% की गिरावट के साथ में 304.5 पर स्टॉक ने क्लोजिंग दिया है। तो इसी के साथ यहाँ पर एक रेड कैंडल आपको दिखाई दे रहा है बड़ा सा, राइट। अगर हम इसको डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट को देख रहे हैं तो हमें नज़र आ रहा है कि स्टॉक ने, मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर पीछे लेके चलता हूँ, तो अब देखेंगे स्टॉक यहाँ पर क्लियरली एक अप ट्रेंड में कंटिन्यू करता हुआ देखने को मिल रहा था और अप ट्रेंड में कंटिन्यू करते करते स्टॉक ने जो हाई लगाया है 361 को, 361 को हाई लगाने के बाद स्टॉक ने सपोर्ट बनाया 206 स्तर में और एक सपोर्ट लाइन यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है जो कि 304 में है। और उसी के साथ अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें तो हमें दिखाई दे रहा है 329 पर है, राइट। और नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस लाइन दिखाई दे रही है वो आपको नजर आ रहा है 353 का। अब दोस्तों अगर मैं आपको लेके चलूँ यहाँ पर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर तो हमें और भी नियरेस्ट का जो लेवल है जो कि हमारे लिए 11 November की आ, क्या क्या टारगेट्स और लेवल्स हो सकते हैं वो हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो अभी जहाँ पर रुका हुआ है स्टॉक एग्जैक्टली सपोर्ट लेवल पर है और ये एक रेजिस्टेंस लाइन है जो कि 307.3 का और नेक्स्ट रहेगा हमारे सामने रेजिस्टेंस लेवल जो कि 315.75 पर। उसके बाद हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पे 321.2। अगर ये स्टॉक अपना 303.85 को ब्रेक डाउन करता है तो अगला सपोर्ट लेवल 295.75 पर रहेगा, राइट। ये इन लेवल्स पर आने वाले ट्रेडिंग सेशंस पर ध्यान दिया जा सकता है। बाकी स्टॉक में बाय सेल होल्ड की कोई भी सलाह सुझाव नहीं है। वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज में है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।